दिल्ली की नई मुख्यमंत्री आतिशी अपने पांच कैबिनेट के मंत्रियों के साथ सोमवार से कार्यभार संभालने जा रही हैं, लेकिन उनके पास सत्ता की चाबी ऐसे वक्त में आई है जब बहुत सारी चुनौतियां उनके सामने हैं। सबसे बड़ी चुनौती तालमेल की रहने वाली है। साथ ही केजरीवाल की दाव भी यहां पर साख पर लगी हुई है कि आतिशी सही तरीके से अपनी जिम्मेवारियां निभा पाएंगी या फिर नहीं। क्या-क्या चुनौतियां आतिशी के सामने रहने वाली हैं, इस वीडियो में मैं विस्तार से आपको बताने जा रही हूं और कौन-कौन सी वो बड़ी योजनाएं हैं जिन्हें लागू करना और आगे लेकर जाना आतिशी के लिए बड़ी चुनौती रहेगी, वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो उन योजनाओं की बात कर लेते हैं जो योजनाएं लागू की गई हैं, अब उन्हें धरातल पर उतारना एक बड़ी जिम्मेदारी यहां पर आतिशी के सामने होगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं बजट में जो घोषणाएं की गई है। बजट में जो घोषणा की गई और पहले लागू लेकिन वर्तमान में रुकी हुई योजनाओं को दोबारा से लागू कराना, उन्हें शुरू कराना एक बड़ी चुनौती आतिशी के सामने रहने वाली है। इसके साथ ही महिला सम्मान निधि, आने वाले वक्त में चुनाव भी होने वाले हैं और चुनाव से पहले लागू अगर ये होती है तो आम आदमी पार्टी के लिए ये मास्टर स्ट्रोक होगा। लेकिन आधी आबादी क्या आम आदमी पार्टी के साथ आ पाएगी? महिला सम्मान निधि अगर ये लागू हो जाता है तो ये महिलाओं को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए, अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक आम आदमी पार्टी का होगा। क्या सही तरीके से इसे इंप्लीमेंट कर पाएंगी आतिशी और सही तरीके से तालमेल बिठा पाएंगी, ये एक बड़ी चुनौती आतिशी के सामने रहने वाली है। इसके बाद कर, बात कर लेते हैं जल बोर्ड के इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधार की। हाल ही में हमने देखा कि जल बिलों में जो गड़बड़ी के मामले सामने आए थे, आ, पानी के बिलों में गड़बड़ी की के चलते छूट की घोषणा को लागू कराना भी एक बड़ी चुनौती आतिशी के सामने रहने वाली है। तो ये भी एक बड़ी चुनौती है जिससे आतिशी को पार पाना होगा। इसके अलावा इलेक्ट्रिक वाहन नीति को कैबिनेट की मंजूरी का इंतजार है, ये भी एक बड़ी चुनौती रहेगी जिस पर आतिशी को काम करना होगा और बेहतर तालमेल के साथ, बेहतर समन्वय के साथ काम करना होगा। दिल्ली सरकार की फ्लैगशिप योजनाएं जैसे डोर स्टेप डिलीवरी जो कि छह महीने से पिछले से छह महीने से बंद है, उसे भी दोबारा से लागू करना, दोबारा से शुरू कराना एक बड़ी चुनौती आतिशी के सामने रहने वाली है। इसके अलावा कुछ नई योजनाएं लेकर आना, क्योंकि आने वाले वक्त में विधानसभा चुनाव भी दिल्ली में होने हैं, तो ऐसे में कुछ और नई ऐसी योजनाएं लेकर आना जो फायदेमंद साबित हो जनता के लिए और जिससे जनता अट्रैक्ट हो। बेहतर तालमेल, जैसा कि मैं लगातार जिक्र कर रही हूँ, वो सबसे बड़ी यहाँ पर चुनौती रहने वाली है आतिशी के लिए। दिल्ली की चुनी हुई सरकार के साथ राजनिवास के रिश्ते जगजाहिर हैं, ऐसे में साफ है कि योजनाओं को लागू कराना इतना आसान यहाँ पर नहीं होगा आतिशी के लिए। तो ये कुछ बड़ी चुनौतियां आतिशी के सामने रहने वाली है। फिलहाल अगर अभी बात करें तो उन्होंने जनता दर्शन भी किए, जनता के बीच जाकर जनता की समस्याओं को सुना, केजरीवाल उनके साथ मौजूद रहे। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ये भी कह चुके हैं कि आतिशी अब काम करेगी कि किस तरह से केजरीवाल को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने के लिए दिल्ली की दो करोड़ जनता को अपने साथ फिर से लेकर आना है। तो ये कुछ चुनौतियां हैं जो आतिशी के सामने रहने वाली है। कुछ और वीडियोस के लिए आप हमारे साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हैं। Thank you so much.